आज मैं यहाँ पे चार easy and quick breakfast recipe आप लोगों से शेयर करूँगी, जिसमें दो वेज आइटम है और दो नॉन वेज। तो इसको एंड तक देखें और ज़रूर एक बार घर में बना के टेस्ट करें। रेसिपी अच्छे लगने से लाइक और शेयर करना ना भूलें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
हम यहाँ पे ले रहे हैं एक कप दलिया। ड्राई रोस्ट करेंगे इसको लो मीडियम फ्लेम पे। मैंने यहाँ पे छोटे दाने वाला दलिया लिया है, आप बड़े दाने वाला दलिया भी ले सकते हैं। कंटिन्यूअसली स्टार करते रहेंगे। थ्री टू फोर मिनट्स मैंने इसको ड्राई रोस्ट कर लिया है। अभी गैस को ऑफ करके इसको धो लेंगे। अभी कढ़ाई पे दे रहे हैं one and half tablespoon घी। घी गरम होने के बाद देंगे दो इलायची, एक लौंग, एक दालचीनी, एक जवेत्री, एक सूखे लाल मिर्च और एक तेजपत्ता। थर्टी सेकेंड्स फ्राई करेंगे लो फ्लेम में। फिर दे रहे हैं एक कप गाजर चॉप्ड, एक कप बीन्स चॉप्ड। एक मिनट मीडियम हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे। एक मिनट बाद दे रहे हैं one teaspoon green chilli chopped, half cup green peas और एक मिनट फ्राई कर लेंगे। उसके बाद दे रहे हैं एक ग्रीन कैप्सिकम चॉप्ड, फिर से और एक मिनट फ्राई करेंगे। आप सोच रहे होंगे हम लोग सब सब्जी को एक साथ क्यों नहीं डाले। मटर एंड कैप्सिकम बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, इसीलिए इसको बाद में डाले थे। देंगे salt to taste, one four teaspoon हल्दी पाउडर, मिक्स कर लेंगे इसको। अभी हम इसको कवर करके दो मिनट लो फ्लेम में पका लेंगे। दो मिनट बाद इसका ढक्कन खोलेंगे, दलिया डाल देंगे इसके अंदर। इसको अच्छे से एक बार धो लिए थे हम, मिक्स कर लेंगे। सेम कप से देंगे सवा कप पानी, एक कप डाल दिया और हाफ का भी हाफ, मतलब वन फोर्थ कप, यानी कि total one point two five cup पानी डाल दिया। मिक्स कर लेंगे। मैंने छोटे दाने वाला दलिया यूज किया है, इसीलिए one point two five cup पानी दिया है। आप बड़े दाने वाला दलिया यूज करेंगे तो दलिया का डबल क्वांटिटी पानी यूज करना है, मतलब एक कप दलिया के लिए दो कप पानी। अभी इसको कवर करके मीडियम फ्लेम में दो मिनट पका लेंगे। फ्लेम लो में करके ढक्कन को खोलेंगे, मिक्स कर लेंगे एक बार। पानी पूरा सूख के ड्राई हो गया है। अभी हम गैस को ऑफ करके बिना ढक के फाइव मिनट्स ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे ये पुलाव एकदम खिला खिला बन जाएगा। फाइव मिनट्स बाद एक बार इसको चला लेंगे। देखिए पूरा खिला खिला बना है ये दलिया का पुलाव। सिर्फ एक चीज ध्यान में रखना है कि पानी और दलिया, इसका मेजरमेंट सेम कप से करना है। तो अभी हम इसको सर्व कर लेते हैं। कमेंट करना मत भूलिएगा और प्लीज प्लीज।
इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप सूजी और हाफ कप दही। तो मिला लेंगे इसको अच्छे से। तो जितना क्वांटिटी आप सूजी लेंगे उससे हाफ क्वांटिटी आपको यहाँ पे दही लेना है। अभी हम इसमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। मिक्स कर लिया है अच्छे से। अभी हम इसको कवर करके हाफ एन आवर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे।
गैस को ऑन करके पैन पे दे देंगे टू टेबलस्पून ऑयल, गरम कर लेंगे इसको। फिर देंगे one four teaspoon mustard seeds. जब ये सरसों की दाना छिड़कने लगे उसमें देंगे one small size onion chopped, एक ग्रीन चिली चॉप्ड। फ्राई कर लेंगे इसको अच्छे से। दो से तीन मिनट लो मीडियम फ्लेम में फ्राई करने के बाद इसमें देंगे one teaspoon ginger paste, one four teaspoon हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, ये ऑप्शनल है। मिला लेंगे इसको। मिलाने के बाद एक से दो मिनट लो फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। फिर देंगे तीन बॉइल्ड पोटैटो, हम तोड़ के डाल रहे हैं इसको। थोड़ा सा salt and one four teaspoon garam masala powder. एक मैशर की सहायता से हम मैश कर लेंगे, आप चाहे तो स्पून से भी कर सकते हैं। तो हम लोगों का ये पूर रेडी हो गया है, साइड कर देंगे इसको। आधा घंटा बाद हम ढक्कन को खोलेंगे। देखिए सूजी फूल के सॉफ्ट हो गया है। मिला लेंगे इसको एक बार। फिर ऐड करेंगे हाफ कप पानी। मिला लेंगे इसको। पहले हाफ कप पानी और अभी हाफ कप, यानी कि टोटल एक कप पानी यूज किया है। तो जितना क्वांटिटी आप सूजी लेंगे सेम क्वांटिटी आपको पानी यूज करना है। फिर देंगे सॉल्ट टू टेस्ट। पूर्व में भी सॉल्ट यूज किया है इसीलिए ध्यान में रख के दीजिए। हाफ टी स्पून कुकिंग सोडा, ये ऑप्शनल है। मिला लेंगे इसको और इडली के बैटर की जैसे कंसिस्टेंसी हम यहाँ पे रखेंगे। तवा गरम करके वन टीस्पून ऑयल ब्रश कर लिया है और इसमें देंगे थोड़ा सा बैटर, हल्के हाथों स्प्रेड कर देंगे इसको। फिर थोड़ा सा आलू का पूर लेके रोल करके हाथों से टिक्की का शेप दे देंगे और प्लेस कर देंगे बैटर के मिडिल पे। फिर थोड़ा सा और बैटर लेके कवर कर देंगे इसको। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। अभी ढक के three to four minutes low flame में पका लेंगे। तीन से चार मिनट बाद कवर हटाएंगे। वन टीस्पून तेल स्प्रेड करेंगे क्योंकि दूसरे साइड को भी फ्राई करना है। पलट देंगे इसको, अच्छे से प्रेस करके फ्राई करेंगे। देखिए बिल्कुल ऑयल नहीं है इसमें, बहुत ही कम ऑयल में एक हेल्दी रेसिपी है। दो मिनट बाद देखेंगे कि दूसरा साइड भी हो गया है। फिर हम पलट पलट के दोनों साइड से एक मिनट लो मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। तो हो गया है ये, निकाल लेंगे इसको। और एक मैं करके दिखा देती हूँ आप लोगों को।
तो चलिए सर्व करने के लिए मिडिल से कट कर लेते हैं इसको। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, तो मैं कहती हूँ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए आप इसको।
मैंने यहाँ पे एक ग्रिल पैन लिया है, आप चाहें तो इसके जगह पे नॉर्मल तवा भी ले सकते हैं। पैन को अच्छे से गर्म करके दे रहे हैं half tablespoon butter. Butter को मेल्ट कर लेंगे। प्याज को हम रिंग शेप में काट के पैन में दे देंगे। बस एक चीज़ ध्यान में रखना है कि पैन अच्छे से गर्म हो। एक मिनट लो फ्लेम में एक साइड को फ्राई करने के बाद पलट देंगे और दूसरे साइड को भी एक मिनट लो फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो बटर के जगह पे ऑयल भी ले सकते हैं। अगर ये रिंग ऐसे थोड़ी सी खोल भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोनों साइड एक एक मिनट करके फ्राई हो गया है तो इसको निकाल लेंगे। सेम प्रोसेस में हम टोमेटो को भी रिंग रिंग करके काट के एक एक साइड को thirty to forty five seconds करके फ्राई कर लेंगे। हमने यहाँ पे कोई और एक्स्ट्रा बटर यूज़ नहीं किया है, सेम बटर में ही फ्राई कर रहे हैं। ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव सेकेंड्स हो गया है तो इसको पलट देंगे और दूसरे साइड को भी thirty to forty five seconds low flame में फ्राई कर लेंगे। हो गया है तो निकाल लेंगे। ज़्यादा देर तक टोमेटो को फ्राई मत कीजिए, नहीं तो टोमेटो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। अभी हम इसमें half tea spoon butter melt करके ब्रेड को टोस्ट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे वाइट ब्रेड लिया है, आप चाहे तो ब्राउन और नहीं तो मल्टीग्रेन ब्रेड भी ले सकते हैं। थोड़ा थोड़ा प्रेस करके टोस्ट कर लेंगे दोनों साइड को। पैन गरम है सो एक से डेढ़ मिनट काफ़ी है एक एक साइड को टोस्ट करने के लिए। सभी ब्रेड को हम ऐसे ही टोस्ट कर लेंगे। एक को फ्राई करने के लिए हम तवा पे दे रहे हैं one tablespoon oil. Oil को चारों साइड में स्प्रेड करके गरम कर लेंगे। अंडे को फोड़ के डाल देंगे इसमें और एक से डेढ़ मिनट करके दोनों साइड को फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा नमक छिड़क देंगे टेस्ट के हिसाब से। एक से डेढ़ मिनट बाद पलट देंगे और दूसरे साइड को भी एक से डेढ़ मिनट फ्राई कर लेंगे। देखिए मैं दिखा देती हूँ, दूसरे साइड भी अच्छे से हो गया है तो निकाल लेंगे इसको। अभी हम Sandwich को बनाएंगे तो पहले रखेंगे एक ब्रेड, फिर उसके ऊपर दो से तीन प्याज सजा लेंगे ऐसे। उसके बाद तीन से चार टोमेटो रख देंगे यहाँ पे। आप चाहे तो इससे ज़्यादा क्वांटिटी प्याज और टोमेटो एक Sandwich में यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद रख देंगे ये एक फ्राई, थोड़ा सा ब्लैक पेपर छिड़क देंगे, बट ये ऑप्शनल है। दूसरा एक ब्रेड रख देंगे इसके ऊपर। तो अभी ये Sandwich एकदम रेडी हो गया है।
एक प्लेट पे ले लेंगे दो अंडा, देंगे सॉल्ट टू टेस्ट। एक फॉर्क से हम अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे। देंगे टू टेबलस्पून चॉप्ड धनिया पत्ता, one tablespoon chopped green chillies. Mix कर लेंगे अच्छे से। ये रेसिपी बहुत ही इजी एंड झटपट बन जाती है। इसको आप breakfast और स्नैक्स में कभी भी खा सकते हैं। तवा को गरम करके दे देंगे वन टेबलस्पून ऑयल। स्प्रेड कर लेंगे अच्छे से। फिर एक ब्रेड लेके एक मिक्सचर पे डिप करेंगे ऐसे और दे देंगे तवा के ऊपर। दूसरा एक ब्रेड लेके भी सेम प्रोसेस में ऐसे डिप कर लेंगे और फिर तवा पे दे देंगे। दोनों ब्रेड को एक साथ ऐसे जोड़ के देना है, मतलब दोनों ब्रेड के बीच में गैप नहीं होना चाहिए। अभी जितना मिक्सचर बचा है इसके ऊपर डाल देंगे, दोनों ब्रेड के गैप में भी डाल देंगे। इससे अगर थोड़ा सा भी गैप रहेगा तो वो इस मिक्सचर से फिल हो जाएगा। इसको अभी दो से ढाई मिनट के लिए लो फ्लेम पे ऐसे ही छोड़ देंगे। दो मिनट बाद इसको पलट देंगे। पलटना थोड़ा सा मुश्किल है, इसीलिए दोनों हाथों से करें, इजी होगा आपके लिए। अभी थोड़ा सा प्रेस करके इस साइड को भी लो फ्लेम पे डेढ़ से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। डेढ़ से दो मिनट बाद पलट देंगे। देखिए इस साइड भी अच्छे से हो गया है, तो गैस को ऑफ करके नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। एक प्लेट पे निकाल लेंगे इसको। थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ नहीं तो प्रोसेस चीज़ ग्रेट कर लेंगे। एक ब्रेड के ऊपर ही हम लोग ग्रेट करेंगे, दोनों ब्रेड के ऊपर ना करें। दे रहे हैं थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, पर दोनों ही ऑप्शनल है। दूसरे ब्रेड को ऐसे फोल्ड करके बंद कर लेंगे और हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। कट कर लेंगे ऐसे। आप चाहे तो इसको बिना काट के भी सर्व कर सकते हैं। आप इसको घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि कैसी लगी है मेरी ये रेसिपी।